Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं class1 hindi की बुक सारंगी से आपके लिए पाठ 9, और इसके अंदर हम लोग एक कहानी जिसका शीर्षक है आलू की सड़क, इसका दूसरा भाग करने वाले हैं। इसका फर्स्ट पार्ट यानी भाग एक मैंने आपको पहले ही करवा दिया था, जिसके अंदर फर्स्ट पार्ट के अंदर मैंने आपको ये पूरी कहानी पढ़ाई थी और साथ के साथ जो नए शब्द आए थे उनके अर्थ भी आपको समझाया था। उम्मीद करता हूँ आपने इसका फर्स्ट पार्ट यानी भाग एक ज़रूर देखा होगा। अगर आपने इसका फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो भी इसका फर्स्ट पार्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप इसका फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं। फिलहाल हम लोग इसका सेकंड पार्ट करने जा रहे हैं, जिसके अंदर हम आलू की सड़क के प्रश्नोत्तर को करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसे आप ये इस बुक के अंदर देखेंगे, कहानी के बाद जैसे कहानी पूरी होती है तो आपको यहाँ पे हेडिंग देखने को मिलेगा बातचीत के लिए, और ये प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो आप लोग अपनी कॉपी के अंदर क्या करेंगे, सबसे पहले पाठ का नाम लिख लेंगे आलू की सड़क, और उसके बाद ये जो हेडिंग है जिसे हम उपविषय बोलते हैं, ठीक है, ये उपविषय आप लोग लिख लेंगे बातचीत के लिए। ठीक है, और उसके बाद ये जो पहला प्रश्न आपको यहाँ स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इस प्रश्न को आप लिख लेंगे। और इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि बंदर ने कैसे पता लगाया होगा कि भालू कहाँ जा रहा है। ठीक है, तो ये जो कहानी है आलू की सड़क, जिसके अंदर हमने भालू के बारे में और बंदर के बारे में पढ़ा, तो उसी कहानी के ऊपर आपके लिए ये प्रश्न है। अगर फर्स्ट पार्ट अच्छे से देखा है तो इस प्रश्न का उत्तर भी आप बता सकते हो कि सर रास्ते में जो आलू गिरे हुए थे उससे बंदर ने पता लगा लिया था, है ना। तो इसे लिखेंगे कैसे, अब वो देखो, पहले तो आप प्रश्न लिख लोगे, ठीक है, जैसे आपने प्रश्न लिख लिया उसके बाद आप अपना उत्तर कुछ इस तरह से लिख सकते हो कि बंदर ने सड़क पर गिरे आलू का पीछा कर पता लगाया कि भालू अपनी नानी के घर जा रहा था। कैसे पता लगाया, तो आप बता सकते हो कि आलू का पीछा किया, जो आलू गिरते जा रहे थे उसी आलू का पीछा करता गया और वह नानी के घर जा रहा था। रास्ता देखते देखते बंदर ने पता लगा लिया। अगर आपने अच्छे से कहानी पढ़ा है तो आप लोगों को याद होगा कि भाई रास्ते में ये जो आलू गिरे हुए थे, इन आलूओं की मदद से बंदर ने पता लगा लिया था, है ना। तो इस तरह से आप पहले प्रश्न का उत्तर पूरा कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद जैसे ये पहला प्रश्न आप लोग पूरा कर लेते हैं, उसके बाद अब आपके लिए है दूसरा प्रश्न, यानी ये वाला प्रश्न। देखो, ये प्रश्न संख्या 2 देखो, ठीक है। इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि भालू ने बंदर को कोई उत्तर क्यों नहीं दिया होगा। जो भालू है उससे प्रश्न पूछा गया था, कुछ पूछा बंदर ने, लेकिन बंदर को उसने कोई जवाब नहीं दिया, यानी उत्तर नहीं दिया। क्यों नहीं दिया ये पूछा जा रहा है आपसे। तो देखो, आप लोगों ने अगर फर्स्ट पार्ट अच्छे से देखा है और इस कहानी को अच्छे से पढ़ा है तो आपको ध्यान होगा कि पीछे से बंदर ने काफ़ी आवाज़ लगाया था कि भाई भालू को बोला था, भैया कहाँ जा रहे हो, ऐसा बोला भी था, ठीक है। जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हो ये रहा बंदर और ये रहा हमारा भालू, ठीक है। और ये पीछे से उसे आवाज़ भी लगा रहा है और क्या बोल रहा है, देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी था कि कहाँ जा रहे हो भैया, ऐसा बंदर ने आवाज़ लगा के पूछा भी था। लेकिन जो हमारा भालू है इसने कोई जवाब नहीं दिया। तो आपसे पूछा जा रहा है कि भाई जवाब क्यों नहीं दिया, इसका उत्तर आप बताइए। तो आप इसका उत्तर कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि भालू को बंदर की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी, इसलिए उसने कोई उत्तर नहीं दिया, ठीक है। यानी कि भालू जो अपने नानी के घर जा रहा था उसे बंदर की आवाज़ ही सुनाई नहीं दे रही थी, और जब आवाज़ सुनाई नहीं देगी तो उत्तर कैसे देगा भाई, है ना। तो इस तरह से आप इस प्रश्न का उत्तर पूरा लिख सकते हैं, ठीक है। तो अभी आपका ये दूसरे प्रश्न का उत्तर भी पूरा हो गया। अब इसके बाद हम लोग करेंगे तीसरा प्रश्न, ठीक है। देखो ये वाला प्रश्न, ये जो नीचे तीसरा प्रश्न है ना, अब हम इसे करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग इस प्रश्न को यानी प्रश्न संख्या तीन को लिख लीजिए, ठीक है। जैसे आप इस प्रश्न को पूरा लिख लेंगे तो उसके बाद देखिए इस प्रश्न में आपसे पूछा क्या जा रहा है। तो इसमें पूछा जा रहा है यदि रास्ते में पानी होता, ठीक है, अभी रास्ते में आलू गिरे हुए थे, आपसे पूछा जा रहा है कि रास्ते में क्या होता, पानी होता, तब धप की जगह क्या आवाज़ आती। देखो जब भालू चल रहा था तो उसके पैरों की आवाज़ आ रही थी। कैसी आवाज़ आ रही थी, धप धप करके आवाज़ आ रही थी। देखो ये भालू जो जा रहा था बड़े मज़े से जा रहा है, ये आलू लिया इसने, आलू का बोरा लिया और चलता जा रहा है, और जब आगे जाता जा रहा है जाता जा रहा है तो इसके पैरों की आवाज़ आ रही है, धप धप करके इसकी आवाज़ आ रही है। अब प्रश्न आपसे ये पूछा जा रहा है बच्चों इसके अंदर कि आप ये बताइए कि अगर रास्ते में पानी होता, पानी गिरा हुआ होता तो आवाज़ कैसी आती। तो देखिए जब भी आप लोग पानी के अंदर चलते हैं तो पानी के अंदर चलने पर आपकी आवाज़ कैसी आती है, छप छप करके आवाज़ आती है, है ना। तो आप लोग अपने उत्तर में लिख सकते हैं यदि रास्ते में पानी होता तो रास्ते में छप छप की आवाज़ आती। कैसी आवाज़ आती, छप छप की आवाज़ आती, है ना। तो आप उत्तर लिख सकते हैं यदि रास्ते में पानी होता तो रास्ते में छप छप की आवाज़ आती, ठीक है। तो इस तरह से आप ये तीसरे प्रश्न का उत्तर भी पूरा कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद तीसरे प्रश्न के बाद अब है आपके लिए ये चौथा प्रश्न। देखो ये वाला प्रश्न, और इस प्रश्न में यानी प्रश्न संख्या चार में आपको बोला जा रहा है अगर बोरे में छेद नहीं होता, ठीक है, आप लोग जानते हैं कि बोरे में क्या हो गया था, छेद हो गया था, और जिसकी वजह से ये आलू जो है गिरते जा रहे हैं। जैसे कि आप इस चित्र में देख सकते हो, यहाँ पे आपको इस बोरे में छेद दिखाई देगा और यहाँ से ये आलू गिरता हुआ भी आपको दिखाई दे रहा है। और आपसे प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि अगर इस बोरे में छेद नहीं होता, ठीक है, किताब में तो कहानी में हमने भी ये पढ़ा कि छेद है, लेकिन अगर छेद नहीं होता तो कहानी में आगे क्या होगा, होता अपनी कहानी सुनाइए। कि आप लोगों से पूछा जा रहा है कि आप लोग बताइए अगर छेद नहीं होता तो कहानी में क्या होता, ठीक है, अपने अनुसार आप लोग बताइए। तो सबसे पहले तो आप लोग इस प्रश्न को लिख लेंगे और लिखने के बाद इसका उत्तर कुछ इस तरह से आप लिख सकते हैं कि अगर बोरे में छेद नहीं होता तो रास्ते में आलू नहीं गिरता। जैसे इस कहानी में आपने देखा कि आलू जो है पूरे रास्ते में गिर रहा था, किसके कारण? बोरे में छेद होने के कारण। अगर बोरे में छेद नहीं होता तो ये जो आलू है वो रास्ते में नहीं गिरता, है ना। तो आप उत्तर इस तरह से लिख लीजिए, अगर बोरे में छेद नहीं होता तो रास्ते में आलू नहीं गिरता, ठीक है। तो इस तरह से आप चौथे प्रश्न का उत्तर भी लिख सकते हैं और इसे पूरा कर सकते हैं, ठीक है। अब जैसे आपने ये चार प्रश्न पूरे कर लिए तो ये जो आपकी हेडिंग थी ना बातचीत के लिए, जिसके अंदर ये चार प्रश्न थे, इन चारों प्रश्न का उत्तर आप लोगों ने दे दिया, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अब आपके लिए है अगली हेडिंग, जो कि आपकी किताब में आपको नीचे देखने को मिलेगा, जिसमें आप पढ़ सकते हैं। हेडिंग है आवाज़ें तरह तरह की, यानी कि अलग अलग तरह की जो आवाज़ हम लोग सुनते हैं उसके आधार पे ये प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। चलिए पहले एक बार पढ़ लेते हैं इसके अंदर है क्या, और उसके बाद फिर हम अपना उत्तर लिखेंगे। जैसे यहाँ लिखा है कि हमें आसपास कई प्रकार की आवाज़ें सुनाई देती हैं, जैसे घंटी बजने पर आवाज़ आती है टन टन, बादल गरजने पर आवाज़ आती है कैसी, घड़ घड़ ऐसी आवाज़ आती है, पानी टपकने पर आवाज़ आती है टप टप, है ना। इस तरह की आवाज़ आपने ज़रूर सुना होगा। कहीं भी घंटी बजती है, जैसे मंदिर की घंटी हो गई, स्कूल की घंटी हो गई, ठीक है, तो टन टन करके आवाज़ आती है। और जब बादल गरजते हैं बारिश होने से पहले तो घर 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 ऐसे बहुत तेज़ आवाज़ आती है। और जब पानी कहीं टपकता है किसी टैप से, नल से, तो आवाज़ आती है टप टप करके। तो अब आपके लिए देखो ये है प्रश्न, ठीक है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए इन वस्तुओं की आवाज़ें कैसी होती है, ठीक है। तो देखो अभी तक आप लोगों ने चार प्रश्न आप लोगों ने कर लिए, है ना, ये चार प्रश्न कर लिए। और इस हेडिंग के अंदर ये पहला प्रश्न, जिसे आप प्रश्न संख्या पाँच भी डाल सकते हो, क्योंकि चार प्रश्न आप कर चुके हो, तो ये आपका पांचवा प्रश्न हो जाएगा कि बताइए इन वस्तुओं की आवाज़ें कैसी होती है। और जैसे यहाँ पे आवाज़ के बारे में चित्र भी दे रखा है आपको, तो ये जो चित्र है इस चित्र को भी आपको बनाना है अपनी कॉपी में, कलर भी करना है। देखिए जैसे सबसे पहले ये पानी में चलना, जब आप पानी में चलते हैं तो आवाज़ कैसे आती है, छप छप करके आवाज़ आती है, है ना। तो आप लिख सकते हैं छप छप, ठीक है। पानी में चलोगे तो आवाज़ कैसे आएगी, छप छप। अब जब हम सूखे पत्तों पे चलते हैं, ठीक है, तो हमें एक आवाज़ कैसी आती है, खर खर ऐसे करके आवाज़ आती है, ठीक है, खर।
खर ऐसे करके आवाज़ आती है, तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं खर खर। और कभी अगर आप लोगों ने अपना बर्थडे सेलिब्रेट किया होगा, जब आप जन्मदिन मनाते हैं, बर्थडे मनाते हैं और गुब्बारा फूट जाता है तो कैसी आवाज़ आती है? धड़ाम आवाज़ आती है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो धड़ाम, ठीक है। तो आप अपने उत्तर में लिख सकते हो कैसी आवाज़ आती है, धड़ाम करके, है ना। तो ये आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं। और उसके बाद अगला पूछा जा रहा है कि बर्तनों का गिरना, और जब बर्तन गिरते हैं तो भी कैसी आवाज़ आती है? टन टन करके भी आवाज़ आती है ना, खन खन करके आवाज़ आती है, टन टन खन खन ऐसी आवाज़ आती है। तो आप खन खन अपने उत्तर में लिख सकते हैं, ठीक है। तो खन खन आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और फिर अगला पूछा जा रहा है कि बारिश की बूंदे, बूंदों का गिरना, और जब बारिश की बूंदें गिरती है तो कैसी आवाज़ आती है? टिप टिप करके बारिश होती है ना, तो आप टिप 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 लिख सकते हैं अपने उत्तर में, ठीक है, टिप टिप, ठीक है। जब बारिश होती है तो कैसी होती है? टिप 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 करके आवाज़ आती है, है ना। और फिर आखिर में आपसे पूछा जा रहा है माँ का पुकारना। जैसे आपकी मम्मी है, आपकी मम्मी आपको आवाज़ लगाती है, कैसे आवाज़ लगाती है? आपका नाम लेके आवाज़ लगाती है ना, तो आप लोग यहाँ पे अपना नाम लिख सकते हैं। जैसे मेरा नाम कृष्णा है तो मेरी मम्मी की आवाज़ लगाई तो क्या बोलेगी? कृष्णा इधर आओ, है ना। हाँ, तो इसी तरह से आपकी मम्मी पापा जैसे भी आप आपको आवाज़ लगाते हैं वो आप नाम लिख सकते हैं। कुछ बच्चे की मम्मी पापा क्या करते हैं, घर वाला नाम लेते हैं, है ना, निक नेम होता है उनका, चिंटू, मिंटू, पिंटू, इस तरह का कुछ दूसरा नाम भी होता है, उससे भी अपना आवाज़ लगाते हैं, है ना, तो वो भी आप अपने उत्तर में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इस प्रश्न का उत्तर भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो आगे अब आपके लिए है ये प्रश्न संख्या छः, क्योंकि पांचवा प्रश्न आपने कर लिया, तो उसके बाद ये है आपके लिए छठा प्रश्न, ठीक है, जिसमें आपको बोला जा रहा है कि सही उत्तर चुनकर लिखिए। और इसके अंदर ये तीन वाक्य आपको दे रखे हैं, जिसमें से आपको तीनों प्रश्न, छोटे-छोटे प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना होगा। इसमें देखिए पहला प्रश्न आपके लिए है कि बंदर कौन से पेड़ पर बैठा था। अगर आप लोगों ने इस कहानी को अच्छे से पढ़ा है तो आपको ध्यान होगा कि जो बंदर है वो पीपल के पेड़ पे बैठा था। देखो इस चित्र को देख करके भी आप अंदाजा लगा सकते हो, इसके पत्तों को देख करके कि ये कौन सा पेड़ है, तो ये पीपल का पेड़ है, है ना। तो आप जैसे इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि बताइए कौन सा पेड़ है, तो दो उत्तर आपको दे रखे हैं, एक पीपल दे रखा है, बेर दे रखा है। तो बेर का पेड़ तो नहीं था, ये किस चीज़ का पेड़ था, पीपल का था। तो आप यहाँ पे पीपल लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इस प्रश्न का उत्तर भी कर लेंगे पूरा लिख करके। उसके बाद दूसरा आपके लिए है कि भालू कहाँ जा रहा था। तो आप लोग जानते हैं, इस कहानी को आपने पढ़ा था कि भालू कहाँ जा रहा था, अपने नानी के घर जा रहा था। तो आप यहाँ अपने उत्तर में लिख सकते हैं नानी के घर। किसके घर जा रहा था भालू? अपने नानी के घर जा रहा था, है ना। तो आप अपने उत्तर में लिखिए नानी के घर, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये तीसरा प्रश्न है इसके अंदर, तीसरा भाग कह सकता हूँ छठे प्रश्न के अंदर, जिसमें पूछा जा रहा है कि भालू ने बोरे में क्या रखा था। तो देखो ये जो कहानी थी आलू के बारे में, aalu ki sadak के बारे में, और भालू ने क्या किया था कि नानी के घर जाते समय पहले एक बोरा उसने क्या लिया था, आलू ले लिया था, है ना। तो बोरे में उसने क्या रखा था, आलू रखा था। तो यहाँ पे आलू और मूली दे रखा है। आप लोग जानते हो कि मूली की चर्चा तो हमने की नहीं इस कहानी के अंदर, किसकी चर्चा की हमने, आलू की की है। तो आप आलू अपने उत्तर में लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप इस छठे प्रश्न को भी पूरा कर सकते हैं, जिसके अंदर ये तीन वाक्य आपके लिए थे, जो छोटे-छोटे प्रश्न थे, जिसका उत्तर आप यहाँ पे देख करके लिख सकते हैं। अच्छा, इसके बाद जैसे आप छठा प्रश्न पूरा करेंगे, अब है आपके लिए ये सातवां प्रश्न। बहुत ही आसान प्रश्न है ये सातवां प्रश्न, जिसके अंदर आपको ये चित्र दे रखा है और इस चित्र के आधार पर आपको उत्तर यहाँ पे लिखना होगा। देखिए पहले एक बार इस प्रश्न को पढ़ते हैं, ठीक है, उसके बाद हम इसका उत्तर मैं आपको बताऊंगा। तो जैसे आप यहाँ पे तीन चित्र आपको दिखाई दे रहा है और इसी के आधार पर आपके लिए प्रश्न है कि नीचे दे दिए गए चित्रों को वाक्यों के साथ जोड़िए। देखिए अलग-अलग ये तीन चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे ना वाक्य बना के आपको दे रखे हैं, इन वाक्यों के अनुसार इसको मिलाना है हमें। देखिए पहला जो है आपके लिए कि भालू ने बोरा भर आलू पीठ पर रख लिए। भालू ने क्या किया, अपनी पीठ पर, पर आलू का पूरा बोरा रख लिया। तो जैसे देखो ये जो दूसरा चित्र आपको देखने को मिल रहा है, ये वाला चित्र, ठीक है, इस चित्र में देखेंगे तो इसने क्या किया, अपनी पीठ के ऊपर ये आलू का बोरा इसने रख लिया। किसने रखा है, भालू ने रखा है। तो आप इसे ऐसे मिलान कर सकते हैं। तो आप लोग अगर आप कॉपी में करेंगे तो पहले आप प्रश्न को लिखेंगे और इस चित्र को भी बनाएंगे और इस वाक्य को लिखने के बाद यहाँ पे इसका मिलान कर देंगे, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद ये दूसरा वाक्य पढ़ते हैं, पीपल के पेड़ पर बंदर बैठा था। अब देखिए बंदर वाला चित्र कौन सा है, तो देखो ये तीसरा चित्र जो आपको दिख रहा है, यहाँ आपको ये बंदर दिखाई दे रहा है ना, बंदर आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो आप यहाँ पे इसका मिलान कर सकते हो, ठीक है, इस तरह से यहाँ मिलान कर देंगे कि पीपल के पेड़ पर बंदर बैठा था, ठीक है, इस तरह से आप मिलान कर लेंगे। और आखिर में आपके लिए एक वाक्य और है कि रास्ते में आलू पड़े हुए थे। तो जैसे आप यहाँ चित्र में देख रहे हो कि रास्ते पर यानी सड़क पर आपको यहाँ पे आलू पड़े हुए यानी गिरे हुए आपको दिखाई दे रहे हैं। तो आप इस चित्र को इस वाक्य के साथ ऐसे मिलान कर दोगे, ठीक है। तो इस तरह से इस प्रश्न के अंदर आपको ये चित्र भी बनाना है, वाक्य भी लिखना है और फिर उत्तर में इसका मिलान कर देना है, है ना। बड़ा मज़ेदार काम, ड्राइंग भी इसके अंदर करने को आपको मिल रहा है, ठीक है। अब इसके बाद जैसे ये सातवां प्रश्न पूरा करोगे बच्चों, तो अब आपके लिए अगली हेडिंग है, ठीक है, यानी कि अब, अब, अब जो है आपके लिए अगला उपविषय, जिसे हम हेडिंग हिंदी में क्या लिख लेते हैं हम लोग, मैं आपको लिखवाता हूँ क्लास के अंदर उपविषय, तो वो है शब्दों का खेल, ठीक है। तो इसके शब्दों के खेल के अंदर ये है आपके लिए पहला प्रश्न, ठीक है। इस प्रश्न को पहले एक बार पढ़ते हैं। प्रश्न है ब से शुरू होने वाले शब्दों को पहचानिए, यानी कि ऐसे शब्द पहचानने हैं जो कि ब से शुरू होते हैं। ब जो अक्षर है, ठीक है, ब अक्षर से जो शुरू होते हैं ऐसे शब्द को हमें पहचानना है। अच्छा, आगे आपको बोला जा रहा है कि अनुमान लगाकर पढ़िए और लिखिए। आपको अनुमान लगाना है पढ़कर और फिर आपको लिखना भी है। तो सबसे पहले जितने भी आपको ये शब्द दे रखे हैं उनको देख करके आप लिखेंगे भी और फिर ये भी बताएंगे कि ब से कौन सा शब्द शुरू हो रहा है। तो पहले आपको ये जलेबी देखने को मिल रही है, जलेबी का चित्र भी है और यहाँ जलेबी भी देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ जलेबी देख करके लिख सकते हैं, है ना। तो ये लिखने का आपका अभ्यास भी हो गया, जलेबी। अब जलेबी में ब जो है लास्ट में, लेकिन यहाँ पे क्या बोला था आपको कि शुरू वाला आपको चुनना है, तो ये हमारा उत्तर तो नहीं होगा। उसके बाद देखो क्या चित्र है आपके लिए, डमरू है, है ना। तो डमरू लिखा हुआ है, ड म र पर उ की मात्रा, डमरू, ठीक है। उसके बाद तारा है, तो तारा देखने को मिल रहा है, तो आप तारा यहाँ पे लिख देंगे देख करके। उसके बाद बस्ता दिखाई दे रहा है। अब जो बस्ता है, बस्ता में क्या है, जो ब से ये शब्द शुरू हो रहा है, है ना, तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो जैसे आपके लिए प्रश्न में पूछा गया कि भाई ऐसा शब्द ढूंढो जो कि ब से शुरू होता है, तो ब से शुरू होने वाला शब्द कौन सा है, बस्ता है। देखो जलेबी में भी ब आ रहा है लेकिन वो आखिर में आ रहा है, और प्रश्न में हमको क्या बोला गया था कि भाई शुरू वाला ढूंढना है हमें, तो शुरू वाला क्या है, बस्ता, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इस प्रश्न का उत्तर बता सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसके बाद दूसरा प्रश्न, ठीक है। तो दूसरा प्रश्न यानी कि ये जो प्रश्न संख्या दो है आपके लिए, इसमें आपको बोला जा रहा है नीचे दिए गए चित्रों के नाम सुनिए, ठीक है। तो हम लोग इसको पढ़ने का भी अभ्यास कर लेंगे, आप लोग अपनी कॉपी में लिख भी सकते हैं और साथ के साथ मेरे साथ अभ्यास भी कर सकते हैं। जैसे ये चित्र है, एक पक्षी है जिसका नाम है उल्लू, तो आप उल्लू पढ़ना भी सीख रहे हैं और साथ के साथ लिखना भी सीख रहे हैं। अब देखिए अगला शब्द आपके लिए कुर्ता, ठीक है, कुर्ता देखने को भी मिल रहा है आपको और लिखते कैसे हैं ये भी बताया जा रहा है। पर जब आप बड़ी क्लास में जाएंगे तो आपको कुर्ता कुछ इस तरह से भी लिखे हुए मिलेंगे, कुर्ता, ठीक है, इस तरह से भी। तो अभी छोटे बच्चे हो आप तो कुर्ता, क पे उ की मात्रा र ता, ऐसे भी आपको लिखा हुआ मिल रहा है। अच्छा, उसके बाद अगला है आपके लिए सुराही। सुराही देखो ये एक बर्तन होता है मिट्टी का जिसके अंदर पानी रखा जाता है। अच्छा, उसके बाद अगला शब्द है आपके लिए ऊन, ठीक है, तो ऊन भी आपको देखने को मिल रहा है, लिखते कैसे ये भी आपको पता लग रहा है। उसके बाद अगला है आपके लिए फूल, ठीक है, फूल जैसे आपके घर के आसपास, स्कूल में और बहुत सारी जगह आप देखने को भी आपको मिलता है, और लिखते कैसे हैं ये आपको यहाँ सीखना है। और फिर उसके बाद आखिर में आपके लिए सूरज, सूरज तो आप रोज़ देखते हैं, अब लिखना भी सीख लीजिए कि स पे बड़ी ऊ की मात्रा र और ज, ये हम लोग इस तरह से सूरज लिख सकते हैं, है ना। तो लिखने का भी अभ्यास हो गया आपका, पढ़ने का भी अभ्यास हो गया। अब आगे आपको बोला जा रहा है कि बताइए इन नामों की पहली ध्वनि में क्या अंतर है। देखो जैसे उल्लू है, इसमें ऊ की आवाज आ रही है, कुर्ता है, कुर क की आवाज़ आ रही है पहले, फिर ऊ की आवाज़ आ रही है। सुराही, सु सु, ऐसे सु आवाज़ आ रही है ना सबसे पहले। कुर्ता में कू की आवाज़ आ रही है, ऊन में ऊ, बड़े ऊ की आवाज़ आ रही है, और फूल में फू की आवाज़ आ रही है हमारे पास, और सूरज में सू की आवाज़ आ रही है। यानी सबके अंदर आपको ऊ की आवाज़ भी सुनने को मिल रही है, है ना। तो जैसे आपको यहाँ बोला गया ध्वनि पहचानो, तो आपने सारी ध्वनि पहचान ली। ध्वनि का अर्थ होता है बच्चों आवाज़, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अगला है प्रश्न आपके लिए तीसरा प्रश्न। देखो शब्दों के खेल के अंदर ये तीसरा प्रश्न आपके लिए है, और इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है कि नीचे दिए गए चित्रों के नाम बताइए और लिखिए। जैसे ये चित्र दे रखे हैं तो आप लोग जानते हो ये चित्र किसका है, भालू का है। तो भालू को आपको देख करके लिखना है, ठीक है। भालू लिखते कैसे हैं ये यहाँ आप देखेंगे और लिख लेंगे, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ लिख रहा हूँ भा और लू, ठीक है। फिर आपको ये सड़क दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पे सड़क कैसे लिख लिखते हैं इसका अभ्यास आपको यह करना है। स, अड़ और क, तीन अक्षर मिलकर के ये सड़क बन गए। उसके बाद टमाटर, जिसकी सब्जी चटनी आप लोग घर में खाते हैं, तो ट, म पे आ की मात्रा, फिर ट और फिर उसके बाद र, टमाटर, ठीक है। और सूरज, जिससे कि आपने रोज देखा होगा, है ना। तो सूरज में बड़े ऊ की मात्रा स पे, फिर र और ज, सूरज, ठीक है। तो सूरज कैसे लिखते हैं इसका भी आपको अभ्यास भी हो जाएगा और अपने उत्तर में आप लिख भी लेंगे, ठीक है। अच्छा, जैसे आप इसे पूरा कर लेंगे ये तीसरा प्रश्न, तो अब है आपके लिए ये चौथा प्रश्न, ठीक है, ये वाला प्रश्न। और इस प्रश्न में आपको बोला जा रहा है कि भालू शब्द में भा और लू अक्षर जुड़े हैं, ठीक है। जैसे आप लोग भालू लिखते हैं, कैसे लिखते हैं इसे, भा और लू, और दोनों को मिला देते हैं। तो इसके में एक अक्षर तो आपको क्या दिख रहा है, भा की आवाज़ आ रही है, और एक और आवाज़ कैसी आती है, लू की आवाज़ आती है। दोनों को मिलाते हैं तो भालू हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बोला जा रहा है यदि भा की जगह का, ला, ता, बा, सा जोड़े तो क्या शब्द बनेगा। यानी जैसे पहले जो आवाज़ आपके पास भा की आवाज़ आ रही है, ठीक है, ये जो अक्षर है इसको हम हटा देते हैं, इसकी जगह हम क्या करेंगे, का जोड़ेंगे, ला जोड़ेंगे, ता जोड़ेंगे, बा जोड़ेंगे, सा जोड़ेंगे, तो क्या बनेगा ये आपको लिखना भी है और इसे पढ़ना भी है। तो हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे और के साथ के साथ पढ़ेंगे भी। तो जैसे ये चित्र बना हुआ है, चित्र को बना लोगे, और जैसे का लू, ठीक है, एक हो गया का लू, फिर ला लू, तो आप यहाँ पे लिखेंगे ला लू, ठीक है। उसके बाद अगला आपके लिए ता लू, तो आप यहाँ पे अपने उत्तर में लिखेंगे ता लू, ठीक है। उसके बाद अगला आपके लिए बा लू, तो आप बा लिखेंगे पहले और उसके बाद यहाँ पे लू और इसे मिला देंगे बा लू। फिर यह शा लू, तो आप यहाँ पे पहले शाह लिखेंगे और फिर यहाँ लिखेंगे लू, शा लू, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या किया, अक्षरों को जोड़ करके शब्द बना लिए, ठीक है। तो इस तरह से आपका ये चौथा प्रश्न भी पूरा हो गया। अच्छा, अब इसके बाद लास्ट में एक और प्रश्न है, बस अब ये हमारा ये, ये जो पाठ है आलू की सड़क ये पूरा हो जाएगा, है ना। तो ये शब्दों का खेल का ये पांचवा और आखिरी प्रश्न आपके लिए है कि सबसे बड़े पत्ते में हरा रंग भरिए। अब देखो ये भी एक पत्ता है, ये भी एक पत्ता है और ये भी एक पत्ता है, तो सबसे बड़ा कौन सा है आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला है। तो इसके अंदर आपको हरा रंग भरने के लिए बोला जा रहा है, तो आप क्या करेंगे, इसके अंदर हरा रंग पूरा भर लेंगे, ठीक है। सबसे बड़ा पत्ता यही दिखाई दे रहा है, तो इस पत्ते के अंदर आप हरा रंग भर देंगे, प्रश्न लिखेंगे और तीनों का आपको चित्र बनाना है, तीनों पत्ते का। ऐसा नहीं कि सबसे बड़े वाले पत्ते का बना लोगे, तीनों पत्ते को आपको चित्र बनाना है, लेकिन रंग जो भरेंगे बच्चों वो सिर्फ और सिर्फ सबसे बड़े वाले पत्ते में भरेंगे। और कौन सा रंग भरना है ये भी आपको बताया गया है कि हमें सिर्फ और सिर्फ हरा रंग ही भरना है, ठीक है, इन दोनों में रंग नहीं भरना है, ठीक है, सिर्फ इसमें रंग भरना है। तो इस तरह से आपका ये जो पाठ है आलू की सड़क ये पूरा हो गया। आपने इसे पढ़ा भी और आज आप लोगों ने इसके प्रश्नोत्तर भी कर लिए, ठीक है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों में से शेयर भी ज़रूर करना। और ये मेरा चैनल friendspreparation, इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके, ठीक है। तो thanks for watching, bye bye.